आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आपको अपने फ़ोन में incoming and outgoing call problem आ रही है, यानी कि अगर आपके फ़ोन में कॉल आ नहीं रहा है या फिर आपको कॉल करने में किसी भी टाइप की प्रॉब्लम एरर आ रही है, तो incoming and outgoing call problem कैसे ठीक कर सकते हैं अपने किसी फ़ोन में, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो इसके लिए अपने फ़ोन में सबसे पहले सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स में आने के बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे और एक ऑप्शन आपको मिलेगा ऐप्स, ऐप्स पर क्लिक करिए और उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा मैनेज ऐप्स, इस पर आप क्लिक करिए। ये ऑप्शन आपके फ़ोन में ऐप मैनेजर या फिर ऐप मैनेजमेंट के नाम से हो सकता है। तो आपको नीचे स्क्रॉल करने पर यहाँ पर मिलेगा फ़ोन या फिर फ़ोन, आपको जो डायलर मिलेगा अपने फ़ोन का, फ़ोन सर्विस और फ़ोन, इस पर आप क्लिक करिए। तो जैसे कि सर्च कर लेते हैं सबसे पहले फ़ोन, और फ़ोन पर क्लिक करके नीचे आपको मिलेगा फोर्स स्टॉप का ऑप्शन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस टाइप का ऑप्शन आपको मिलेगा फोर्स स्टॉप, इस पर क्लिक करके ओके करिए। उसके बाद क्लियर डेटा पर क्लिक करके क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करके ओके करिए। उसके बाद स्टोरेज का एक ऑप्शन आएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ से भी क्लियर डेटा आप कर सकते हैं। अब उसके बाद एक ऑप्शन आपको मिलेगा ऐप परमिशन, इस पर क्लिक करके आपकी सारी परमिशन चालू होनी चाहिए। अगर कोई परमिशन डिनाई है यानी कि बंद है तो परमिशन पर क्लिक करेंगे और अलाउ पर क्लिक करके सारी परमिशन को ऑन कर दीजिए। उसके बाद बैक आएंगे और आप देख सकते हैं यहाँ पर जब आप फ़ोन सर्च करेंगे तो एक ऑप्शन आ जाएगा फ़ोन सर्विस, इस पर क्लिक करिए। नीचे फोर्स स्टॉप पर क्लिक करके ओके करिए। उसके बाद सेम क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करके क्लियर ऑल डेटा और ओके। ये करने के बाद बैक आ जाइए। अब उसके बाद आपको सेटिंग्स में ही एक ऑप्शन मिलेगा कनेक्शन एंड शेयरिंग, इस पर आप क्लिक करिए। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करके एक ऑप्शन आएगा reset wifi mobile network and Bluetooth, इस पर आप क्लिक करिए। और जिस सिम से आपको प्रॉब्लम आ रही है वो सिम कार्ड आप सेलेक्ट करके नीचे रीसेट ऑप्शन पर क्लिक करिए। अब उसके बाद अपने फ़ोन का लॉक एंटर करके नीचे ओके का ऑप्शन आएगा, ओके करिए। ये करने से कोई आपका डेटा या फिर कोई फ़ोटो वीडियो कुछ डिलीट नहीं होगा, कोई एप्लीकेशन डिलीट नहीं होगा। ओनली आपकी वाईफाई, मोबाइल डेटा और ब्लूटूथ की सेटिंग्स रीसेट होगी इस प्रोसेस को करने से। और यहाँ पर ये सब प्रोसेस करने के बाद बैक आएंगे। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलेगा तो सेटिंग्स में सर्च पर क्लिक करके आपको सर्च करना है रीसेट, और आप देख सकते हैं ये वाला ऑप्शन आ जाएगा, या फिर आपके फ़ोन में आएगा रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स के नाम से।
तो उस ऑप्शन पर आप क्लिक करके अपने फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग्स को रीसेट करिए। अब उसके बाद आपको SIM card and mobile network settings में जाकर अपनी सिम वन पे क्लिक करके यहाँ पर आपको यूज़ वोल्टी को चालू करना है। अगर आपका बंद है, सेम आप सिम टू में जाकर यूज़ वोल्टी को चालू कर दीजिए। अब आपको चेक कर लेना है अपनी सिम में Incoming And outgoing वैलिडिटी या फिर अपना बैलेंस चेक कर लीजिए और ये सब आप चेक करेंगे और उसके बाद अगर बैलेंस नहीं होगा तो इनकमिंग वैलिडिटी ख़त्म होने पर आपके फ़ोन पर कॉल आ भी नहीं सकता है, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। और ये सब सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद आपकी incoming and outgoing call problem ठीक हो जाएगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।